तो फ्रेंड्स, अपने खुद का व्हाट्सएप स्टिकर कैसे बनाए ये तो पुराना हो गया, लेकिन अगर मैं आपको ये कहूँ कि अपने खुद का कार्टूनिस्ट यानी कि अपने खुद का एनिमेटेड व्हाट्सएप स्टिकर आप बना सकते हैं, वो भी बिना किसी application के और वो भी सिर्फ दो मिनट में, तो आप लोगों को ये नया लगेगा। तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि आप कैसे जो है अपने खुद का कार्टूनिस्ट यानी कि अपने खुद का एनिमेटेड व्हाट्सएप स्टिकर बना सकते हैं, वो भी बिना किसी application के और अपने दोस्तों को भेज सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम गवाए हमारा वीडियो शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, अपना एनिमेटेड व्हाट्सएप स्टिकर यानी कि अपना cartoon sticker बनाने के लिए आपको जो है आ, सिंपल स्टेप्स फॉलो करने हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो आपको सबसे पहले अपने प्ले स्टोर में आना है और प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ पर देखना है कि ये application आपके फ़ोन में इंस्टॉल होना चाहिए और होता ही है क्योंकि सभी फ़ोन में जो है ये कीबोर्ड जो है इनबिल्ट आता है। अगर नहीं दिया गया है आपके फ़ोन में तभी आप इसको इंस्टॉल कीजिए, लेकिन मुझे पता है कि सभी फ़ोन में ये कीबोर्ड आता ही है, जी बोर्ड। अगर नहीं है आपके फ़ोन में तभी आप इसको इंस्टॉल कीजिए। तो अगर आपके फ़ोन में है तो इसे कैसे इनेबल करना है ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर जो है अभी जो है जी बोर्ड मेरे फ़ोन में इनबिल्ट है, मेरे फ़ोन में ही ये आया है, तो मैं इसे इंस्टॉल नहीं करूँगा। तो मैं जो है यहाँ पर सीधे अपने व्हाट्सएप में चला जाऊँगा। तो यहाँ पर मैं अपना व्हाट्सएप ओपन कर लेता हूँ। तो व्हाट्सएप ओपन करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं टाइप ए मैसेज, तो वहाँ पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद कीबोर्ड जो है इनेबल करने के लिए यानी कि जी बोर्ड को इनेबल करने के लिए यहाँ पर ये जो स्पेस वाला ऑप्शन है कीबोर्ड में, वहाँ पर हम इसको प्रेस करके रखेंगे। तो ये जो है हम ये जो स्पेस है उसको प्रेस करके रखेंगे तो यहाँ पर जो है सारे कीबोर्ड आ जाएंगे जो भी हमारे फ़ोन में होंगे। तो यहाँ पर आपको जो है जी बोर्ड पे टिक कर देना है। तो यहाँ पर हमारा जी बोर्ड जो है यहाँ पर इनेबल हो चुका है। तो यहाँ पर आपको एक स्माइली वाला ऑप्शन दिख रहा है, तो आप जैसे ही स्माइली वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे, यहाँ पर बहुत सारे स्टिकर्स आ जाएंगे। लेकिन आपको जो है इन स्टिकर्स में से कोई भी ऐड नहीं करना है, आपको अपना खुद का एनिमेटेड स्टिकर बनाना है। तो आपको जो है यहाँ पर लास्ट में आना है। तो लास्ट में एक सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है, तो आपको सेटिंग पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर जो है दो ऑप्शन दिख रहे हैं, फेवरेट और ब्राउज़। तो आपको जो है यहाँ पर ब्राउज़ में आना है। तो जैसे ही आप ब्राउज़ में आएंगे तो यहाँ पर आपको एक क्रिएट का ऑप्शन दिख रहा है, your minis, okay. तो आपको जो है यहाँ पर क्रिएट पे क्लिक करना है और अपना एक सेल्फी फ़ोटो खींचना है। तो मैं यहाँ पर अपना फ़ोटो ले लेता हूँ। तो यहाँ पर हमें अलाउ कर देना है। तो यहाँ पर मैंने अपना फ़ोटो खींच लिया है और यहाँ पर ऊपर आप देख रहे हैं क्रिएटिंग your minis. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे जो है हमारा बहुत सारे स्टिकर्स बन गए हैं। तो हम यहाँ पर शो मी पे क्लिक करेंगे।
तो यहाँ पर आप जैसे ही शो मी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे तीन स्टिकर पैक बन गए हैं। तो यहाँ पर आपके जैसा कौन सा स्टिकर लग रहा है, तो यहाँ पर लास्ट वाला जो है थोड़ा सा मैच कर रहा है। तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरीके से जो है जी बोर्ड ने हमारा स्टिकर बनाया है। आप देख सकते हैं, आपने मेरा फेस तो देख ही लिया है। तो यहाँ पर जो है काफ़ी अच्छे तरीके से जो है हमारा खुद का स्टिकर बन गया है, वो भी बिना किसी application की मदद से, सिर्फ कीबोर्ड ही। तो काफ़ी सारे लोगों को ये नहीं पता होता है। तो इस तरीके से आप जो है अपने दोस्तों को अपने फेस वाला अपना खुद का एनिमेटेड स्टिकर भेज के जो उन लोगों को शॉक कर सकते हैं।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड कमेंट कीजिए। और हमारे नए दोस्तों को रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करते जाइए ताकि हम ऐसा ही कुछ नया सीखें तो आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाएँ।